पूलिस ने आई-एस के समर्थं में नारे लगाने वाले शक्स को गिरिफ्टार कर लिया गया है पोलिस ने इससे जोड़ी जानकारी साज़ा करेंदे फिलखार मना कर दिया है ये विमान करीब सुफ़ा चार से पांच बजे जैसे ही दोबाई से रवाना हुआ थोड़ी देर बाद भी इसम मसाफर ने आईएस के समर्थन में नारे लगाने शुरू कर दिये रुमेंबर तुरंध हरकत में आया और फ्लाइट को मुंबई डाइवर्ट किया गया इसकी एमजेंसी लैंडिंग कराई गई आईएस के समर्थन में नारे लगाने वाले शुरू को गिरफ्तार करने और रिमान की पुक्ता जांच के बाद मुंबई से कोची के लिए रवाना कर दिया गया है रिमान में 20 से जादा यात्री सवार थे इलाबाद हाई कोच की लखनो बैंच ने दैर संकर की एफाई आर खारिच करने के याचिका खारिच कर दी है अब इस मामले में 8 अगस्त को सनवाई होगी द्याशंकर ने गिरफ्टारी से बचने और F.I.R. खरिच करने के लिए इलावाद हाई कोट की लखनव बैंच में याक्ची का दायर की थी जिस पर आज पैसला होना था यूपी पुलिस द्याशंकर सिंग की तलास कर रही है लखनव P.C.J.M. पोच ने द्याशंकर सिंग के खिलाव दिरफ्टारी वानिंच आरी किया है द्याशंकर सिंग ने मायावती को गाली देखी उनके जुले वलिया सहित कई जगाहं पर च्छा पिमारी हो रहे है राजसभा में कारवाई की सिर्वात में ही दलित अप्याशार का मुटाउ था जिसके बाद सदर में हंगाम असुर हो गया उधर लोगसभा की सिर्वात भी सोर गुल के साथ ही किपक से हंगामे के कारण लोकसभा की कारवाई के तीसी बार दो बजो तक के लिस्ट अगिप कर दिया गया इससे पहले राजे सभा में भी दलितों के मुद्दे पर हंगामे के बार कारवाई 12 बजो तक के लिस्ट अगिप की गई उपरी सगर में इसके साथ ही अधार कार्ड की अनिवारेता को लेकर धिदरो दर्ज किया सपा और रमल में अधार को अनिवारे में भी बनानी की मांगी जिसके बाद कॉंग्रस नेता राजीर सुखला ने भी इनका समखनी किया मां ने कहा कि मैंने कोई गर्टी नहीं की है मांग्रस ने को बन किया जाए मां ने पाँच पेजो के लेजर में जवाब दिया है कमेटी ने लोग सभा स्पीकर को जवाब सौंपिया है और मां को कमीटी के सामने के इस होने कादे पेश दिया है भगवन मान को गुरवार को तीर बजे तक जाज कमीटी के सामने के सोना होगा आप सांसथ के इस मामली की सनवाई 9 सबस्य जाज कमीटी कर रही है जाज कमीटी की पिछली बैचक में बीजेपी सांसथ किरिट सोमईया ने माना कि भगवन्स मान की इस हर्कत से सांग सद की सुरक्षा से खिलवाग हुआ है बैचत में दिल्ली पुलिस के कमिश्मर भी सामल थे आला कि उनके बयान पर तमेटी में असंतोग सिखाय था विकास नगर विधायक, नफ्रबहाट और वध्रीनाच विधायक राजेंद्र भीडारी रावत मंट्र मंदर के नए सबे से बने हैं गुरुवार को राजभवन में दोनों ने पद और गोपिनयता की सपतली सूतरों के अनुसार आज साम तक मुख्यमंधरी मंदर के कामकाज का बत्वारा भी कर सकते हैं और हरक सिंग रावत के इस्टते के बाद राजभ्य मंदर में दो सीटे खाली ही थी मुख्यमंद्री हरीश रावर दोनों सीटों पर गड़वाल शेत्र को पत्मुजद्व देने का संकेत पहले ही दे चिकेते गौतलब है कि ग्रियमंद्री का ये दौरा तब और एहम हो जाता है जब कश्मीर में मौझूदा हालात को लेकर पाकिस्तान करकार फिरों से काफी उकसाने वाली बयान आ रही है भारत इस सम्मेलन में इसलिए भी हिसा ले रहा है क्योंकि अगर एक भी सद्र से इस बैठक में मौझूद नहीं होता है तो इसे रद कर दिया जाएगा भारत नहीं चाता कि पाकिस्तान को ऐसी कोई वजह हाथ में दी जाए और पडोसी देश को भारत की गंधीता पर सवाल उठाने का मौपम ले जानकारी के मुताबिक भारत इस बैठक में आतनवार के मुद्बे को उठाने वाला है ताकि पाकिस्तान पर दवाव बनाया जा सके सार्क बैठक में भारत जिन्दा पकड़े गए आतनवियों की जानकारी भी साजा करेगा पिछले साल नवेंबर में सक्ता में आने के बार नितिश कुमार को पहली बार अपने विधायकों की तरफ से जिरोड के स्वर्ज इनने को मिल रहे हैं शुक्रवार से सुरू होने वाले बिहार विधान सबासत्र में इस विधेक को पेश किया जाएगा कैबिनिट में जब इस पर चप्चा हुई थी तब नितिश कुमार को इस बात का एहसास हो गया था कि उनके कैबिनिट के सदर से इस मुझ्दे पर उनके विचार से सहमत नहीं है लेकिन उन्होंने मना कर इसे पास करा लिया गुरवार को राज्ट्य जाच एजिंसी पूच्टाच के लिए उसे दिली लोकर आई जहां उसने कई एहम खुला सकिये बताया जाता है कि पूच्टाच में बहादूर अली ने साथ सब्दों में कहा कीवे सीमा पार से आया है और लाहौर का रहने वाला है उसने अपनी उम्र 21 साल बताई है इसे पूच्टाच अभी भी जा रही है केंदर मंत्री जिटेंदर सिंग ने कहा कि जम्मु कश्मी समेट भारत के अन्य विस्टों में आतनवादी घचनाओं के तीशे पाकिस्तान का हाथ है ये साफ हो चुका है इसके सबूट भी मिल चुके है उन्होंने कहा अब तक पकड़े जाने पर आतनवादी की खुद ही बता देते हैं कि उन्हें ISI में भूजा है उन्होंने कहा कि नर्सिंग यादव में सुसील पर साजिस के जो आरूप लगाए है वो गलत है नर्सिंग को नार्को किया जाना चाहिए सत्पाल ने कहा कि इस मामने की जाश के लिए नर्सिंग यादव का नार्को टेस्ट करवाया जाना चाहिए उन्होंने कहा कि इसे दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा यही नहीं उन्होंने कहा कि जरूरत पड़ी तो वे खुद भी नार्को टेस्ट के लिए तयार है सुसील के कोच ने कहा कि नरसिंग उनके उपर बेदुनियादारोप लगा रही है कि मुझे डोपिंग के विजर्ज के बारे में पहले से पता था उन्होंने कहा कि वो नरसिंग के खिलाफ मानहानी का दावा कर सकते हैं राज्य को एक पुद्धी और दिरिक्ट विनिर्मान कर लगाने संबन भी प्रावधान हटा लिया गया है और जियस्टी लागुमोने के पहले पांच साल के दौरान राज्यों को राज्यों स्वनिक्सान की भरपाई की गारंटी दी जाएगी ये भी प्रावधान किया जाएगा कि JST लागुमोने पर केंद्रों और राज्यों के बीच विवाद की सूरत में JST की परिशद में मामला जाए और वही फैसला करें इस परिशद में केंद्रों और राज्यों के नुमाइंदे होंगे राज्यों के वित्तमंत्रियों के साथ बैठक के बाद केंजर वित्तमंत्री अरुंजेती ने बिल पर सहमती बनाने के लिए प्रमुक राज्मे के गलों से बादसीत शिरी करती है कांग्रिस नेताओं से कई दौर की बादसीत पहले ही हो चीती है अब बिल का अंतिम फाका तयार करने के लिए वित्मन्त्री इस हफ़े लेट्स नेताओं के साथ साथ छोटे गलों से भी मुलाकात करेंगे सरकार ने कहा कि इस बिल को तुरन पास की जाने की आविश्रकता है क्योंकि हर पब्लिक सर्विंट को अपनी वार्शिक संपतियों और देंदारियों की कोशना करनी है और एकत्री जुलाई तक ये करना ज़रूरी है इसलिए इस बिल पास की जाने की ज़रूरत है जब कार्मिक मंतरी डॉक्टर जितेंग्र सिंग ने सदन पूल ये आशवासंधिया कि सरकार भुषचार को रोपने के देश से ये बिल ला रही है तो सदन में धनी मत से इस बिल को पास कर दिया गया सरकार की कोशिश यही है कि राजिसभा में इस बिल्ग को आज ही पास करवा ले जो कवाहा हरिश दुलानी 2002 से गायब था वो सल्मान के बरी होने के बाद सामने आया है और कहा है कि सल्मान में ही गोली चलाई थी दुलानी वही ड्राईवर है जिसकी गवाई पर सल्मान के खिलाब केस जल्च हुआ था केस चला था उसी गवाग के बरसों तक गायब रहने के बाद सल्मान बरी भी हुए कई बार कोश में जमानती वारेट चुंकाला था लेकिन दुलानी सामने नहीं आया चुंकार शुकाय मामले के एहन गवाहरिश दुलानी कर खिलासा अभीयेता सल्मान खान पर भारी पर सकता है दुलानी ने कहा है कि उन्हें कोश में गायब बताया गया जब की रेक्ताई नहीं गए सल्मान को बचाने के लिए इनी कवाई के लिए इसी नहीं गुलाया हाफिस ने कहा है कि कश्मीर में गुए विरोध मार्च की अगुवाई लशकर का एक कमांडर कर रहा था हमेशा खुट को लशकर इताइबा से अलग बताने वाले हाफिस ने 26-11 हमलों के बार पहली वारातन की संग्षन के बारे में सारवजनिक तौर पर कुछ कहा है पाकिस्तान समय दुनिया भर में लशकर के बैन होने की वज़ा से हाफिस साइथ हमेशा जमात और दावा को खुट का संग्षन बताते हुए खुले तौर पर लशकर से कनेक्शन होने की बात से इंकार करता रहा है हाफिस के बायान से ये साबित हो गया है कि बीदे दो दिनों से पाकिस्तान सक्कानी कस्मीर में भड़की निम्सा को और बढ़ाने की कोशिश की है और इसे सिविल राइट से जोड़कर फायदा उठाने की भी कोशिश कर रही है सताधारी आमादमी के विधायकों पर गिरिंगाज को पार्टी के में ता केजरिवाल में साचिस करा दिया दिल्ली की जनलता के नाम संदेश में केजरिवाल ने कहा कि पिछले कुछ दिनों से आमादमी पार्टी के उपर दमन चक्री चलाया जा रहा है कि जेलने की कोशिश की जा रही है हमारे दस विधायकों के विरिफ्कार कर चिके है और एक विधायक के घर पर रेड़ परवाई गई है इतना ही नहीं के ज़िवाल ने मोरी सरकार पर खुला हमला बोलते हुए कहा है कि हमारे के ज़िधायकों को जूटा सच्चा ओफिस और प्रॉफिट कहकर आयोग्य साबित करने की कोशिश की है और इहोंने हमारे एक सांसत को सस्पेंट कर दिया